सभी प्रकार के कपड़ों की कटिंग और स्टिचिंग सीखने के लिए हमारे YouTube channel T S tailor point को subscribe करें दोस्तों और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। नमस्कार दोस्तों, ts tailorpoint में आपका स्वागत है। आज हम आपको fitting pant ki cutting बताएंगे। चलिए दोस्तों, आज का पैंट का मेजरमेंट देख लेते हैं। आज का हमारा पैंट का मेजरमेंट है, लंबाई है उनचालीस इंच, हाई है चौबीस इंच, घुटना है साढ़े सोलह इंच और थाई है इक्कीस इंच, कमर है सत्ताईस इंच, हिप है तैंतीस इंच और मोरी है तेरह इंच। इसी मेजरमेंट के हिसाब से आज हम pent ki cutting करेंगे। सबसे पहले दोस्तों कपड़े को ऐसे उल्टा करके बिछा लेना है, फोल्ड कर लेना है और उसके बाद दोस्तों ये जो रेशेदार कपड़े हैं उसको सीधा कर लेना है। ये देखिए दोस्तों, हमने सीधा कर लिया है। पैंट का लंबाई है उनचालीस इंच, तो हम इसमें हाफ इंच माइनस करके यहाँ पर मार्किंग करेंगे। हाफ इंच माइनस करेंगे दोस्तों तो हमारा आएगा साढ़े अड़तीस इंच। तो साढ़े अड़तीस पे यहाँ पर भी मार्किंग कर लेना है और यहाँ पर मोरी के लिए फोल्ड करने के लिए ढाई इंच यहाँ पर भी एक मार्किंग कर लेंगे दोस्तों। अब हम हाई का मार्किंग करेंगे तो हमारा हाई है चौबीस इंच। चौबीस को हाफ करेंगे तो हमारा आएगा बारह इंच और बारह में तीन इंच माइनस करेंगे दोस्तों, क्योंकि बेल्ट पट्टी हमारा लगेगा तो हमारा बारह में तीन इंच माइनस करेंगे तो हमारा नौ इंच आएगा। नौ इंच पे यहाँ पे मार्किंग कर लेते हैं। यहाँ पर भी एक नौ इंच पे मार्किंग कर लेंगे दोस्तों। अब आ जाते हैं दोस्तों घुटने का मार्किंग करेंगे। घुटना लंबाई के हिसाब से मार्किंग होता है दोस्तों। हमारा लंबाई है उनचालीस इंच, तो उनचालीस को हाफ करेंगे तो हमारा आएगा साढ़े उन्नीस इंच और इसमें डेढ़ इंच और प्लस करेंगे दोस्तों तो डेढ़ इंच प्लस करेंगे तो हमारा आएगा इक्कीस इंच। तो हम यहाँ पर दोस्तों ऊपर की तरफ एक इंच बेल्ट के लिए छोड़ते हुए यहाँ पर इक्कीस इंच पे एक मार्किंग कर लेंगे। यहाँ पर भी एक इंच ऊपर की तरफ छोड़ते हुए इक्कीस इंच पे मार्किंग करेंगे दोस्तों। अब ये तीनों निशान को सीधा कर लेंगे दोस्तों। दोस्तों अगर आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है अभी तक या नए हैं तो प्लीज़ subscribe कर दे और बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कर दे दोस्तों, ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। और मेरा वीडियो अच्छा लगे दोस्तों तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को शेयर भी कीजिएगा।
ये देखिए दोस्तों, हमने सीधा कर लिया है। अब आ जाते हैं दोस्तों हमारा यहाँ पर थाई का मार्क करेंगे। हमारा थाई है इक्कीस इंच, तो इक्कीस को हाफ करेंगे तो आ जाएगा साढ़े दस इंच और उसमें हाफ इंच और इसमें ऐड करके यहाँ पर मार्किंग कर लेंगे दोस्तों। यहाँ पर देखिए दोस्तों, यहाँ पर से मार्किंग करना है तो यहाँ पर हमको ग्यारह इंच पे मार्किंग कर लेना है। हमारा इक्कीस इंच थाई है तो वो उसको हाफ किए तो साढ़े दस और उसमें हाफ इंच और इसमें ऐड करके यहाँ पर मार्किंग कर लेना है। और यहाँ पर दोस्तों डेढ़ इंच अंदर की तरफ फ्लाई के लिए मार्किंग करना है। और उसके बाद दोस्तों हमारा सेंटर के लिए इंची टेप को ऐसे रखना है दोस्तों और यहाँ पर मार्किंग कर लिए। ये हमारा सेंटर के लिए है दोस्तों। अब यहाँ से दोस्तों हम सेंटर के लिए यहाँ पर कितना आ रहा है उसको हम देख लेते हैं दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, हमारा साढ़े पाँच इंच आ रहा है तो हम यहाँ पर भी साढ़े पाँच इंच पे मार्क कर लेंगे। यहाँ पर भी साढ़े पाँच इंच पे मार्क कर लेंगे दोस्तों। यहाँ पर भी एक मार्क कर लेंगे दोस्तों साढ़े पाँच इंच पे और इसको सीधा कर लेंगे दोस्तों। अब यहाँ पर देखते हैं हमारा कितना है। ये देखिए दोस्तों, हमारा चार इंच आ रहा है तो हम यहाँ पर हाफ इंच माइनस करके यहाँ पर मार्क कर लेंगे, साढ़े तीन इंच पे करेंगे। अब हम कमर का मार्क करेंगे दोस्तों। हमारा कमर है सत्ताईस इंच, सत्ताईस को चार से डिवाइड करेंगे तो हमारा आएगा पौने सात इंच। तो यहाँ पर दोस्तों पौने सात इंच पे मार्क कर लेंगे और एक इंच यहाँ पर आधा इंच इधर दबेगा और आधा इंच इधर दबेगा, इसके लिए एक इंच यहाँ पर और एक्स्ट्रा कर लेंगे। देखिए दोस्तों, हम यहाँ पर लगभग पौने आठ पे किए हैं। अब आ जाते हैं दोस्तों हमारा घुटना का मार्क करेंगे। हमारा घुटना है साढ़े सोलह इंच, साढ़े सोलह को हाफ करेंगे तो हमारा आएगा सवा आठ इंच और सवा आठ को हाफ करेंगे तो यहाँ पर आएगा चार इंच एक सूत सेंटर पॉइंट से चार इंच एक सूत इधर और चार इंच एक सूत इधर। देखिए दोस्तों, हमारा सवा आठ इंच फिक्स आ गया। अब दोस्तों हम मोरी का मार्क करेंगे। हमारा मोरी है तेरह इंच, तेरह को हाफ करेंगे तो हमारा आएगा साढ़े छः। तो दोस्तों यहाँ पर सवा तीन सेंटर पॉइंट से इधर और यहाँ पर साढ़े छः पे मार्क कर देंगे। अब दोस्तों हम यहाँ से मोहरी से घुटने तक सीधी स्केल से यहाँ पर मार्किंग कर लेंगे। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर भी दोस्तों सीधी स्केल से मार्किंग कर लेना है। ये देखिए दोस्तों, हमने सीधी स्केल से मार्किंग कर लिया है। अब यहाँ से घुटने से थाई के पास हमको राउंड स्केल से मार्किंग कर लेना है दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, इस तरह मार्किंग करना है। और यहाँ पे दोस्तों इस तरह मार्किंग करना है। ये देखिए दोस्तों, ये मार्किंग हो गया। और हमारा यहाँ से इसको राउंड शेप दे देना है, जहाँ पर हम कमर का प्लस एक इंच और एक्स्ट्रा दबने के लिए लगाए हैं, वहाँ से मार्किंग करना है। ये देखिए दोस्तों, हमने मार्किंग कर लिया। अब यहाँ से यहाँ इसको सीधा कर लेना है दोस्तों। हम जो फ्लाई का मार्क किए थे उसको सीधा कर लेना है। अब दोस्तों यहाँ से हाफ इंच कम करना है दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, हाफ इंच कम करना है ताकि हमारा जो फ्लाई है सही आ सके। और यहाँ से दो इंच पे एक मार्क और, और कर लेना है दोस्तों। ये देखिए, और इसको राउंड शेप दे देना है। ये देखिए दोस्तों, इस तरह राउंड शेप दे देना है, अच्छे से देना है दोस्तों। अब यहाँ से हम पॉकेट के लिए मार्किंग करेंगे दोस्तों। यहाँ से सवा दो इंच पे एक मार्क करेंगे और नीचे की तरफ साढ़े छः इंच पे एक मार्क करेंगे और इसको यहाँ से यहाँ सीधा कर लेना है दोस्तों। ये देखिए, हमने पॉकेट के लिए भी मार्क कर लिया। अभी जो हम हाफ इंच डाउन किए थे उसको यहाँ हम पॉकेट के लिए जहाँ पर मार्क लगाए हैं वहाँ से इसको सीधा करना है। ये देखिए दोस्तों, इस तरह सीधा करना है। और यहाँ पर दोस्तों मोरी की तरफ इसको थोड़ा सा तिरछा करते हुए मार्क करना है। इसको भी थोड़ा सा तिरछा करते हुए मार्क करना है ताकि हमारा जो जब फोल्ड करेंगे इसको तो हमारा सही से बैठ सके। अब दोस्तों यहाँ पर हमने थाई में हाफ इंच ज़्यादा ऐड किया था, तो हमने किस लिए ज़्यादा ऐड किया था दोस्तों हम बता रहे हैं आपको। हमको यहाँ पर इसको सीधा कर लेना है दोस्तों, तो हमारा पैंट का जो शेप है बैठ जाएगा दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, हमने आधा इंच यहाँ पर एक्स्ट्रा लगाया था तो हमारा आधा इंच यहाँ पर कम हो गया हमारा। ये देखिए दोस्तों, यहाँ से यहाँ तक यदि मापेंगे तो हमारा परफेक्ट साढ़े दस इंच आ रहा है। तो हमारा थाई था इक्कीस इंच, तो इक्कीस का हाफ किए तो हमारा साढ़े दस इंच परफेक्ट बैठ गया दोस्तों। इसलिए हम लोग दोस्तों यहाँ पर हाफ इंच पहले ऐड करते हैं, उसके बाद बाद में इसको सीधा कर लेते हैं। चलिए दोस्तों, अब इसको कटिंग कर लेते हैं।
ये देखिए दोस्तों, हमने फ्रंट पार्ट को कटिंग कर लिया है। अब हम यहाँ पर कट लगा देंगे दोस्तों सेंटर के लिए। यहाँ पर भी कट लगा लेंगे जो हमने पॉकेट के लिए मार्क किया था। यहाँ नीचे की तरफ भी कट लगा लेंगे पॉकेट के लिए जहाँ पर मार्क किया है। और यहाँ पर देखिए दोस्तों, हमने फ्लाई के लिए यहाँ पर दो इंच लिया था, उसको भी कट लगा लेंगे ताकि हमको बाद में स्टिचिंग के समय कोई भी परेशानी ना हो। यहाँ पर भी एक कट लगा लेंगे दोस्तों, ये देखिए मोरी के पास। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर उल्टा सीधा का मार्क कर लेंगे। और यहाँ पर दोस्तों हमारा कमर कितना है उसको हम यहाँ पर ऐड कर लेते हैं। हमारा कमर है सत्ताईस इंच। यहाँ पर देखिए दोस्तों ऐड कर लीजिए। चलिए दोस्तों अब बैक पार्ट की कटिंग करते हैं। तो ये हमारा जो बचा हुआ कपड़ा है उसको ऐसे करके पलट लेते हैं दोस्तों। ये देखिए हमने ऐसे करके उल्टा कर लिया, इसको पलट लिया। ये पहले इधर था दोस्तों और ये इधर था, तो हमने पलट लिया तो ये यहाँ पे आ गया दोस्तों। इसको अच्छे से सेट कर लेना है दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, हमने फ्रंट पार्ट को ऊपर में यहाँ पर बिछा लिया है। अब सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर हमको सीधा कर लेना है मार्क को। ये फ्लाई के थाई के पास भी सीधा कर लेना है दोस्तों। और यहाँ पर हाफ इंच डाउन करते हुए भी एक मार्क करना है। यहाँ पर भी वैसे ही करना है दोस्तों, हाफ इंच डाउन करते हुए पहले सीधा कर लेंगे, उसके बाद हाफ इंच डाउन करते हुए मार्क करना है। यहाँ मोरी के पास भी वैसे ही करना है दोस्तों, पहले सीधा कर लेना है, फिर हाफ इंच डाउन करते हुए मार्क कर लेना है। अब देखिए दोस्तों यहाँ से यहाँ तक हमको ढाई इंच पे मार्क करना है। ये देखिए दोस्तों ढाई इंच पे, और यहाँ से यहाँ दो इंच पे मार्क करना है दोस्तों। यहाँ मोरी के पास हमको डेढ़ इंच यहाँ पर मार्क करना है दोस्तों, डेढ़ इंच पे। ये देखिए दोस्तों हमने मार्क कर लिया है मोरी के पास डेढ़ इंच और घुटने के पास दो इंच और यहाँ पर ढाई इंच मार्क किया है दोस्तों। अब हम इसको सीधा स्केल से घुटने से मोरी तक सीधा कर लेंगे दोस्तों।
ये इस तरह सीधा कर लेंगे दोस्तों। अब इसको राउंड स्केल से घुटने से थाई के पास इसको सीधा कर लेना है दोस्तों, अच्छे से सेट कर लेना है पहले। ये देखिए यहाँ पे अच्छे से सेट कर लेना है और हमको मार्क करना है दोस्तों। आप भी इसी तरह सेट कीजिए दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, हमारा मार्क शेप कितना अच्छा आया है। अब यहाँ देखिए दोस्तों, हम कमर की मार्किंग करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर एक इंच पीछे की तरफ, ये देखिए दोस्तों, एक इंच पीछे की तरफ मार्क कर लेंगे। अब यहाँ से हमको कमर का मार्क लगाना है दोस्तों। हमारा कमर था पौने सत्ताईस इंच, <clears throat> सॉरी दोस्तों सत्ताईस इंच, और सत्ताईस को फोर से डिवाइड किए थे तो हमारा आया था पौने सात इंच। तो पौने सात इंच पे यहाँ पर सबसे पहले हाफ इंच यहाँ पर दबने के लिए मार्क कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर पौने सात इंच और एक इंच हमारा डॉट के लिए रहेगा और दो इंच हमको एक्स्ट्रा और लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर हम हाफ इंच नीचे की तरफ डाउन किए थे तो हम यहाँ पर सवा इंच ऊपर की तरफ इसको मार्क कर लेंगे। ये देखिए दोस्तों, अब इसको सीधा कर लेंगे दोस्तों। यहाँ से सीधा करना है दोस्तों, जहाँ से हमने एक इंच पे यहाँ पे मार्क लगाया है। ये देखिए दोस्तों, हमने सीधा कर लिया है। अब देखिए दोस्तों, हम यहाँ पर जो एक इंच यहाँ पर मार्क लगाए हैं उसको यहाँ से सीधा कर लेंगे दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, इस तरह सीधा करेंगे राउंड स्केल से, ताकि हमारा पेंट का शेप अच्छे से आ सके। ये देखिए दोस्तों, हमारा पेंट का शेप कितना अच्छे से आ गया है। अब दोस्तों यहाँ पर हम हिप का मार्किंग करेंगे लटक से साढ़े तीन इंच ऊपर दोस्तों। ये देखिए यहाँ पर पहले मार्क कर लेंगे साढ़े तीन इंच पे, यहाँ पर भी साढ़े तीन इंच पे मार्क कर लेंगे। अब यहाँ से फ्रंट पार्ट को ऐसे उठा लेंगे दोस्तों। और यहाँ पर देखिए दोस्तों, हमारा मार्क है पीछे का, तो यहाँ पर हाफ इंच ये ऐसे दबने के लिए रहेगा। हमारा हिप है दोस्तों तैंतीस इंच और उसमें डेढ़ इंच लूजिंग करेंगे दोस्तों तो हमारा आ जाएगा साढ़े चौंतीस। साढ़े चौंतीस को हाफ करेंगे दोस्तों तो हमारा आएगा सवा सत्रह इंच। तो पहले देख लेते हैं दोस्तों सामने पल्ला में कितना है। यहाँ पर हाफ इंच दबेगा, यहाँ पर हाफ इंच दबेगा, तो हमारा बच रहा है दोस्तों आठ इंच। आठ इंच को ऐसे पकड़ लेंगे दोस्तों और इसको फिर से ऐसे उठा लेंगे दोस्तों। और हमारा हिप का हाफ है दोस्तों लूजिंग के साथ सवा सत्रह इंच। तो यहाँ पर यहाँ पर जो दबने के लिए हम हाफ इंच छोड़े हैं वहाँ पर ऐसे रखना है सत्रह या सवा सत्रह इंच। और यहाँ पर जहाँ पर आठ इंच आ रहा है वहाँ पर एक मार्क कर लेना है दोस्तों। हमारा फ्रंट पार्ट था आठ इंच पे दोस्तों, लेकिन हमारा हिप है तैंतीस इंच प्लस उसमें डेढ़ इंच लूजिंग, तो हमारा साढ़े चौंतीस इंच और साढ़े चौंतीस इंच का हाफ करेंगे दोस्तों सवा सत्रह। ये देखिए दोस्तों यहाँ पे हम यहाँ हाफ इंच मार्क किए हैं दबने के लिए, वहाँ से लेकर हमको सवा सत्रह पे यहाँ पे रखना है और जहाँ पर आठ इंच आ रहा है वहाँ पर ये देखिए दोस्तों मार्क कर लेना है। ये हमारा हिप का मार्क हो गया दोस्तों। और इसको दोस्तों यहाँ पर कमर के लिए हम जो मार्क लगाए थे डॉट के साथ, वहाँ से हमको इसको सीधा कर लेना है दोस्तों। ये देखिए दोस्तों इस तरह सीधा कर लेना है उसको। और यहाँ पे दोस्तों एक इंच पे मार्क लगाना है दोस्तों, यहाँ पर एक इंच पे, और इसको सीधा कर लेना है दोस्तों पहले। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर जो हम कोने से एक इंच यहाँ पर मार्क लगाए हैं उसको यहाँ से हम जो दो इंच एक्स्ट्रा और यहाँ पर छोड़े हैं वहाँ से इस पॉइंट से इस पॉइंट को हमको सीधा कर लेना है। ये देखिए दोस्तों इस तरह। अब इसको राउंड शेप दे देना है दोस्तों, यहाँ से यहाँ पे राउंड शेप देना है। ये देखिए दोस्तों इस तरह। और यहाँ से हम जो यहाँ नीचे डाउन करते हुए मार्क लगाए हैं वहाँ से इस मार्क को सीधा कर लेना है। ये देखिए दोस्तों इस तरह सीधा कर लेना है, ये इस तरह सीधा कर लेना है दोस्तों। ये देखिए हमारा हिप का भी मार्क लग गया। अब हम इसको फ्रंट पार्ट को सीधा कर लेते हैं दोस्तों। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों मोरी की तरफ हम यहाँ पर इसको थोड़ा सा तिरछा किए थे ताकि फोल्ड करेंगे तो हमारा जो तुरपाई करेंगे तो वो सफाई से आ सके। तो हम यहाँ पर भी उतना ही यहाँ पर तिरछा कर लेंगे दोस्तों। ये देखिए दोस्तों ऐसे तिरछा कर लेंगे। अभी देखिए दोस्तों हमारा बैक पार्ट भी ड्राइंग हो गया दोस्तों। अब हम बैक पार्ट को भी कटिंग कर लेते हैं। चलिए दोस्तों कटिंग कर लेंगे। यहाँ से कटिंग करेंगे दोस्तों। ये देखिए हमने जो एक इंच यहाँ पे इस तरफ मार्क किया है वहीं से कटिंग करेंगे।
ये देखिए दोस्तों, हमने बैक पार्ट को भी कटिंग कर लिया है। ये देखिए दोस्तों, इस तरह आया है। अब यहाँ पर दोस्तों हमको कमर के पास यहाँ पर कट लगा लेना है दोस्तों, ताकि हमको कोई भी परेशानी ना हो। यहाँ पर भी एक कट लगा लेंगे। यहाँ पर देखिए दोस्तों, हमको बैक पार्ट में भी उल्टा का निशान लगा लेना है, मार्क कर लेना है उल्टा सीधा का। ये देखिए दोस्तों, इस तरह। तो इस तरह से आप pent ki cutting करेंगे दोस्तों तो आपको pant कटिंग करने में कोई भी परेशानी नहीं होगी।